Hello friend, welcome to my YouTube channel dk Life Study में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम टेंथ क्लास का बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव के साथ आए हैं, जो वो आने वाले बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर को के पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं आज, आज हम टेंथ क्लास का विद्युत मोटर के बारे में बता रहे हैं, जो आने वाले सेंटर सॉरी आने वाले फाइनल एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, विद्युत मोटर का सिद्धांत सहित वर्णन कीजिए। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, इसका आंसर में हो जाएगा कि यह एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। विद्युत मोटर का उपयोग विद्युत पंखा, कपड़ा धोने के मशीन, रेफ्रिजरेटर आदि का निर्माण में प्रमुख घटक के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट, विद्युत मोटर में एक नाल चुंबक होता है जिसे क्षेत्र चुंबक कहते हैं। प्राय क्षेत्र चुंबक विद्युत चुंबक ही होता है। चुंबक के ध्रुव को खंडों के बीच नर्म लोहे की प्लेट से बने थ्रेड पर लिपटी तांबे की कुंडली होती है, जिसे फेरों की संख्या काफी ही अधिक होती है। इसे मोटर का आर्मेचर कहते हैं। आर्मेचर के छोरों पीतल के खंडित वलय से ढके होते रहते हैं। इन वलयों को कार्बन के ब्रश स्पर्श करते रहते हैं। नेक्स्ट, इसका क्रिया, क्रिया यानी वर्क। जब आर्मेचर से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो आर्मेचर के दोनों भुजाएं ए बी तथा सी डी, जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा लंबवत होती हैं, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम के अनुसार बल का अनुभव कराती हैं। ये बल मान में समान लेकिन दिशा के विपरीत होते हैं, इसीलिए ये बल युग्मक बनते हैं, जिसके कारण जिसके कारण आर्मेचर घूमती रहती है। जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है, एन और एस दो चुंबकीय क्षेत्रों के बीच, दो चुंबकीय क्षेत्रों के बीच कुंडली को रखकर इसमें धारा प्रवाहित करती है तो बी वन ब्रश और बी वन ब्रश से लाइन प्रवाहित करती हुई डी तक, डी तक पहुंचता हुआ सी के विपरीत होकर बी तक पहुंच जाती है और ए से लौटती हुई वह आर वन ब्रश के पास पहुंच जाती है। तो यह दो ब्रशों के बीच एक कुंडली जिसमें तांबे के तार लपटा हुआ रहता है और इस तांबे के तार जैसा ही इस पे विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो इसके ए बी सॉरी डी सी लंबवत होती है ए बी को और इसी तरह घूमते रहती है। इसके बीच वाले भाग को धुरी कहते हैं जिसमें तांबे के तार लपेटा हुआ रहता है। इसमें एक बैटरी से जोड़ दिया जाता है जो इसके दोनों सिरों पर, इसके दोनों सिरों पर बी वन तथा बी टू के लंबवत होती है। तो चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। आधे घूर्णन के बाद जब सी डी भुजा ऊपर की ओर चली जाती है, ए बी भुजा नीचे की ओर आ जाती है तो वलय के स्थान का अदला बदलती हो जाती है एवं आर्मेचर पर लगा हुआ बल युग्मक आर्मेचर को लगाकर एक ही दिशा में घुमाता रहता है, इसीलिए इसे डीसी मोटर भी कहते हैं।
नेक्स्ट, विद्युत मोटर में विभक्त वलय दृक परिवर्तन का कार्य करता है। यह परिवर्तन में विद्युत धारा के प्रवाह को उत्क्रमित कर होने पर दोनों भुजाओं पर आरोपित बल को दिशा में उत्प्रेमित उत्क्रमित हो जाती है। कुंडली का पहली भुजा को पहले निचले धकेल गई थी, जब ऊपर धकेली जाती है और ऊपर वाली भुजा नीचे ढकेली जाती है। प्रत्येक घूर्णन के बाद यही क्रम दोहराता है और कुंडली और धुरी को लगातार घूर्णन होता रहता है। तो यही विद्युत मोटर का कार्य है। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।